Hello my dear students of seventh class, आज हम आपको आपकी book reader English reader book के क्वेश्चन आंसर्स बताएंगे। इसमें सेकंड वो थर्ड जो चैप्टर है उसके चैप्टर का टॉपिक है A Timely Gift. ठीक है, तो A Timely Gift के क्वेश्चन आंसर यहाँ हम एक्सप्लेन करेंगे। What got in Jack's way of remembering the old man. Jacks का जो तरीका था उस बूढ़े आदमी को याद करने का, उससे उसने उसने उसको क्या दिया था, यानी क्या चीज़ उसने प्राप्त की थी। तो इसका है answer first, college, marriage, career and life got in Jack's way of remembering the old man. जब उसने उनको याद किया उस बूढ़े आदमी को, तो ये सारी चीज़ें भी उसके माइंड में आई कि उसका कॉलेज लाइफ कैसी रही, उसमें उसने कितनी हेल्प की थी, और मैरिज के वक्त भी उसके कैरियर को बनाने में भी हैं, ये सारी चीज़ें जैक्स के जीवन में, जैक्स के जीवन में जो बहुत महत्व रखती हैं, उसमें उस बूढ़े आदमी ने बहुत हेल्प की थी। तो जब उनकी यहाँ पर ये रेफरेंस आया है कि जब उस बूढ़े आदमी की मृत्यु हो जाती है तो जैक उसको किस तरीके से याद करता है। देखिए, तो सेकंड क्वेश्चन है बच्चों, What things Jack was missing in the rush of his busy life. देखिए, इंसान जब व्यस्त हो जाता है तो वो बहुत सारी चीज़ों को मिस करता है। तो यहाँ भी कहा है कि what things Jack was missing in the rush of his busy life. अपने व्यस्त जीवन में जैक कौन कौन सी चीज़ों को मिस कर रहा था, हम्म, यानी क्या चीज़ें वो जो ज़रूरी होती हैं वो नहीं कर पा रहा था। तो Jack was missing to give the time. Jack उन लोगों को वक्त देना मिस कर रहा था, the people around him, जो लोग उनके आसपास थे, एज his wife, जैसे कि उसकी पत्नी, his son, उसका बेटा, and old Belser E T C. Old Belser जो जिनकी जिस बूढ़े आदमी की मृत्यु के बारे में यहाँ पर बताया गया है, उनको भी वो टाइम नहीं दे पाता था। ठीक है, तो कौन कौन सी चीज़ मिस करता था कि जिन लोगों को वक्त देना था वो नहीं दे पाता था। हम्म, उसमें उनकी पत्नी शामिल है, उनका बेटा और ओल्ड बेल्सर भी शामिल है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है बच्चों, for what all the things Jack felt grateful to the old man. उन कौन सी सारी चीज़ों के लिए जैक ने ग्रेटफुल फील किया था बूढ़े आदमी के लिए। ग्रेटफुल का मतलब है बच्चों कृतज्ञ होना या किसी का एहसान मानना। ठीक है, तो Jack was grateful to the old man because he thought him carpentry. He taught him carpentry and he spent a lot of time and teaching him other things which were very important to Jack. देखिए जैक क्यों ग्रेटफुल था? वो इसलिए ग्रेटफुल था उस बूढ़े आदमी के प्रति क्योंकि he was he taught him carpentry. उस बूढ़े आदमी ने यानी बेल्सर ने ही उसको कारपेंट्री सिखाई थी, यानी बढ़ई का काम करना सिखाया था। And he spent a lot of time, उसने बहुत समय इसके लिए अपना व्यतीत किया था। और टीच और टीचिंग हिम अदर थिंग्स, अन्य चीज़ें भी उस, उसने बेल्सर ने उसको सिखाई थी जैक को। And which were very important to him to Jack, जो कि जैक के लिए बहुत महत्वपूर्ण थी, बहुत महत्व रखती थी। ऐसी बहुत सारी चीज़ें जैक जैक को बेल्सर ने, ओल्ड बेल्सर ने सिखाई थी। तो उस सारी चीज़ों के, के उस सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए वो उसके प्रति, ओल्ड बेल्सर के प्रति बहुत ही कृतज्ञ था, यानी ग्रेटफुल था। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है बच्चों, Why was Mister Belser's funeral small and uneventful? देखिए मिस्टर बेल्सर की जो का जो फ्यूनरल था यानी जो अंतिम संस्कार था वो बहुत ही छोटा और अनइवेंटफुल यानी जिसको बहुत ज़्यादा याद नहीं रखा जा सकता इस तरीके का था। हम्म, तो क्या क्या कारण था? देखिए Mister Belser's funeral was very small and uneventful because he had no children of his own, क्योंकि उसका कोई अपना खुद का बच्चा नहीं था। And most of his relatives had passed away, और उनके जो ज़्यादातर रिश्तेदार थे वो पहले ही गुज़र चुके थे। तो बहुत ही सिंपल उनका फ्यूनरल की जो यात्रा रहती है, अंतिम अंतिम यात्रा वो रही थी और लोग भी बहुत कम आए थे अंतिम संस्कार में, क्योंकि जो लोग उनको जानते थे, अपना तो कोई उनका बच्चा ही नहीं था, बेटा बेटी, और जो रिश्तेदार थे वो पहले ही गुजर चुके थे। तो निश्चित रूप से बहुत ही कम लोगों का उनके फ्यूनरल में जुटना हो पाया था। नेक्स्ट है फिफ्थ क्वेश्चन है, देखिए what should the what should we never miss to do in our life. हमें अपने जीवन में कौन सी चीज़ों को कभी भी मिस नहीं करना चाहिए? तो we must never miss the opportunity to tell our near and dears that how much they mean to us. हमें उस अवसर को कभी भी मिस नहीं करना चाहिए कि हम अपने जिस जिस, जिसके बारे में हम अपने नियर एंड डियर्स को, यानी जो प्रिय लोग होते हैं और करीबी लोग होते हैं, उनको ये बता सकें कि हम उनको कितना प्यार करते हैं या वो हमारे जीवन में कितना महत्व रखते हैं या कि, कितने मायने रखते हैं। यानी तो हमें जब भी मौका मिलता है तो हमें उनको ये बता देना चाहिए कि वो हमारे जीवन में एक बहुत बड़ा महत्व रखते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, what did Jack discover when he when he unlatched the cover the finally finely etched casting. देखिए, what did Jack discover, Jack ने क्या डिस्कवर किया, यानी क्या उसको मिला, क्या खोजा उसने। When he अनलैच्ड, यानी जब उसने जो स्क्रैच किया था the cover of finely finely etched casting, यानी जो अच्छे तरीके से जो कवर चिपका हुआ था किसी टेप वगैरह के की सहायता से, तो जब उसको उसके अनरैप किया या स्क्रैच किया तो उस, उसने उसको क्या उसके उसमें मिला, क्या डिस्कवर किया। तो आंसर है Jack discovered the words engraved, जो शब्द वहाँ पर खुदे हुए थे वो उसने पाए और वो शब्द थे Jack thanks for your time Harold Belser, यानी तुमने जो मुझे वक्त दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हेरोल्ड बेल्सर उसका नाम था, यानी हेरोल्ड बेल्सर के द्वारा ये शब्द लिखे गए थे। तो शब्द क्या थे? Jack thanks for your time. तो ये हो गया आपका बच्चों third chapter A Timely Gift, ये कंप्लीट होता है इसके साथ ही, और समझ में आए आएंगे आपको question answers. Thanks for watching.